Hello friend, welcome to my YouTube channel green arch. आज की इस वीडियो में fin design and facade design के बारे में डिस्कस करूंगा कि किस तरीके से हम fin को अपने घर के लिए यूज़ कर सकते हैं, एक्सटीरियर पार्ट के लिए यूज़ कर सकते हैं। इसका एक इम्पोर्टेंट ये है कि आपको ये जो Fins है ये आपके वाल को प्रोटेक्ट करता है हीट से। ओके, इसमें जो हम मटेरियल लगाते हैं इसमें हम एल्युमिनियम लगा सकते हैं और या तो आयरन लगा सकते हैं या फिर हम वुडन भी स्ट्रिप टाइप का भी मटेरियल हम लगा करके Fins का यूज़ कर सकते हैं अपने घर को डेकोरेशन करने के लिए। जैसा कि यहाँ पर दिख रहा है कि ये जाली है, सीएनसी जाली की तरह यूज़ किया गया है और आप अगर आप अंदर रूम में रहेंगे तो ये आपके रूम को ठंडा रखेगा। जैसे कि यहाँ आप देख रहे हैं तो Fins के कारण से जो बीच का पार्ट है ना, अंदर जो ग्लास लगा हुआ है अंदर साइड में, वो आपका ठंडा है, ठीक है, छाया के कारण से। ओके, तो काफ़ी जो टेम्परेचर जो है वो पाँच डिग्री तक कम कर देता है अप्रॉक्स, ठीक है। तो यहाँ भी देखेंगे ये ऑफिस का डिज़ाइन किया गया है, तो Fins को जो हॉरिजॉन्टल लगाया गया है तो उसके कारण से अंदर जो है वो छाया आ रहा है, हीट नहीं आ रहा, डायरेक्ट सनलाइट नहीं आ रहा है, जिस कारण से वो गर्म नहीं हो रहा है ग्लासेस। ओके, तो यहाँ भी आप देख रहे हैं कि Fins के कारण से आपका जो है रूम जो है या बाहर का जो पार्ट है वो अंदर में मतलब कि छाया दे रहा है, तो इस कारण से ठंडा है। तो इसका यूज़ बहुत ही पहले से होते आ रहा है। इसका यूज़ अगर आप देखोगे पुराने बिल्डिंग को जो बॉम्बे में बने हुए हैं तो वहाँ पे कंक्रीट का या फिर ब्रिक का वर्टिकल जो है वाल की तरह बनाया गया है। जैसे कि अगर पुराने गवर्नमेंट बिल्डिंग को देखोगे तो वहाँ भी बनाया गया है, ठीक है। तो इसका यूज़ पहले से हो, होते आ रहा है, बट इसको मॉडर्नाइज कर दिया गया है। इसको वुडन के वुडन का स्ट्रिप दे के, एल्युमिनियम का स्ट्रिप दे के, मेटल का स्ट्रिप दे करके इसको बहुत ही सुंदर लुक बनाया गया है। ओके, जिससे जो घर है या फिर कोई भी अपार्टमेंट है, कोई भी फ्लैट्स है या फिर कोई भी कमर्शियल बिल्डिंग है, वो आपको डिज़ाइन में या बाहर से एक्सटीरियर डिज़ाइन वो अच्छा लगे। इसमें जो कॉस्ट है वो अप्रॉक्स डिपेंड करता है कि कितना एरिया है। अगर आप दस बाई दस के एरिया में अगर करना चाहते हो इस टाइप का, तो आप कंक्रीट का कराओगे तो बहुत ही सस्ते में हो जाएगा आपका, पंद्रह से बीस हज़ार में आपका कंक्रीट से बन जाएगा। ओके, लेकिन वही आप मेटल में जाना चाहते हो, एल्युमिनियम जाना चाहते हो तो आपको लगभग जाएगा ये सौ से दो सौ रुपया स्क्वायर फीट। ओके, और अप्रॉक्स मैक्सिमम मैक्सिमम आपको five hundred rupees square feet जाता है। और वुडन में जाते हो तो वुडन में भी लगभग आपको आठ सौ से नौ सौ रुपया स्क्वायर फीट जाता है, क्योंकि जो वुड है ना उसको लेमिनेट किया जाता है जिससे बारिश से भींगे ना और ख़राब ना हो, अगर भींग भी जाए तो। ओके, तो और मेटल में तो आपको केजी के हिसाब से अस्सी रुपये नब्बे रुपये केजी के हिसाब से आपको Fins जो है इस तरह का जो पाइप है आपको मिल जाएगा, उसको यूज कर सकते हो। ओके, तो यहाँ पे आप देख रहे हो वेव टाइप का यहाँ पे Fins बनाया गया है, डिज़ाइन किया गया है। तो अंदर का जो भी पार्ट अगर आप, आप अंदर से देखोगे ना तो काफ़ी ठंडा और काफ़ी छाया मिलता है। ओके, तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं अंदर का पार्ट जो है छाया है। तो फ्रेंड आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, have a nice day.